Hello Everyone, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। This is Kaif sir और आज के इस वीडियो में हम Maths वन का chapter number one Mathematical Logic का बहुत ही इंपॉर्टेंट सम देखने वाले हैं। ये जो सम है बोर्ड में अक्टूबर 2015 में टू मार्क के लिए रिपीट हो चुका है। तो चलो देखते हैं ऐसे प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना चाहिए। ओके, देखो क्वेश्चन क्या है, if P and Q equal to what false, यानी कि F यहाँ पे, और दूसरा क्या दिया हुआ है, P implies Q, P implies Q equal to what false F। Okay, then we need to find out the value of P and Q। Okay, हमें क्या करना है, P and Q का वैल्यू फाइंड आउट करना है। बहुत ईजी सम है। ओके, बहुत ईजी सम है। टू मार्क ऐसा समझ लो कि आपको परोस के दिया जा रहा है, सिंपल आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है तो आप इजीली ऐसे सम को सॉल्व करके मार्क्स ले सकते हो। ओके, मार्क्स जो रहेगा आपको मिल सकता है इजीली। बट ऐसे सम को सॉल्व करने के लिए आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, okay, basic concept related to and और related to implies, okay okay, ये आपको पता होना चाहिए। कैसे आपको हम लोग ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, चलो मैं बताता हूँ। राइट, यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ बच्चों, सोल्यूशन लिखता हूँ। क्या लिखूंगा मैं यहाँ पे, सोल्यूशन। राइट, सोल्यूशन में क्या हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे देखो आप यहाँ पे कोई भी ले सकते हो। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो P implies Q equal to F दिया है ना, ये मैं लेता हूँ। P implies, P implies क्या है, P implies Q equal to F, equal to F है। ओके, मतलब हमारा जो P implies Q का जो वैल्यू है F ही आना चाहिए, ऑलरेडी हमें गिवन है। इसके बेसिस पे हमें क्या करना है, P and Q का वैल्यू डिसाइड करना है, P and Q का वैल्यू डिसाइड करना है। नॉर्मली आपको पता रहेगा, अगर मैं इसका ट्रुथ टेबल बनाऊं, अगर मैं P implies Q का यहाँ पे नॉर्मली यहाँ पे क्या करता हूँ, ट्रुथ टेबल बनाता हूँ, राइट, तो इससे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है बच्चों, ओके, सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे P लिखता हूँ, यहाँ पे Q लिखता हूँ, यहाँ पे P implies Q लिख देता हूँ, P implies Q। Okay, आपको पता है P के कौन कितने वैल्यूज हो सकते हैं, एक तो ट्रू ट्रू रहेगा, दूसरा फॉल्स फॉल्स रहेगा, राइट, फॉल्स फॉल्स ऐसा, ठीक है। उसके बाद ऐसा हमारा Q का भी वैल्यू रहेगा, ठीक है बच्चों, ऐसा रहेगा। तो यहाँ पे Q का क्या रहेगा, यहाँ पे ट्रू फिर फॉल्स, उसके बाद ट्रू, उसके बाद यहाँ पे फॉल्स। ओके, फिर हमारा P implies Q, P implies Q का ध्यान रखो बच्चों, जब भी हम लोग P implies Q लिखते हैं तो हम लोग क्या देखते हैं, ट्रू और फॉल्स। ट्रू के बाद फॉल्स आया तो फॉल्स, ट्रू के बाद फॉल्स आया, याद रखो ये मैं यहाँ पे मार्क कर दे रहा हूँ अलग कलर से कि हमारा जब ट्रू के बाद फॉल्स आया तो फॉल्स, बाकी सारे स्टेटमेंट ट्रू रहेंगे। ओके, देखो ट्रू के बाद क्या आ रहा है, ट्रू, तो यहाँ पे क्या रहेगा, ट्रू। ओके, फॉल्स के बाद ट्रू आ रहा है, ट्रू। ओके, फॉल्स के बाद फॉल्स आ रहा है, ट्रू रहेगा। ओनली यहाँ पे एक ही देखा जाता है, ट्रू के बाद फॉल्स आ गया, फॉल्स आ गया तो फॉल्स लिखने का, बाकी सब ट्रू हो जाता है। और यहाँ पे देखोगे बच्चों ध्यान से तो यहाँ पे हमारा एक ही पॉसिबिलिटी है, एक ही बार फॉल्स आ रहा है। कब आ रहा है, जब मेरा पी क्या है बच्चों, पी मेरा गिवन क्या है, पी जब मेरा क्या रहेगा, ट्रू रहेगा, पी क्या रहेगा मेरा, ट्रू रहेगा। और मेरा जो क्यू है, ओके, मेरा जो क्यू है वो क्या रहेगा यहाँ पे, फॉल्स रहेगा, फॉल्स रहेगा। Then only मेरा ये क्या आ सकता है, मेरा ये ये जो हमारा P implies Q यानी कि true implies false equal to false, ये फॉल्स आ सकता है, गिवन कंडीशन सेटिस्फाई हो सकता है, समझे आप। अभी देखो ये P and P equal to true और Q equal to F है, ये तो हमें इससे पता चला है, लेकिन क्या ये दो जो वैल्यू है इस वाले कंडीशन में सेटिस्फाई हो रहे हैं, ये भी हमें चेक करना पड़ेगा, वरना आंसर रॉन्ग हो जाएगा, राइट। तो इसमें तो ये दोनों सेटिस्फाई हो रहा है, राइट, ये दोनों जो है ना, ये P equal to true और Q equal to F जो है, ये बेसिकली इन दोनों इसमें सेटिस्फाई हो रहा है। क्या ये इसमें सेटिस्फाई हो रहा है? क्या ये P and Q, okay, P and Q equal to what, equal to क्या है हमारा F है, ओके, इसमें सेटिस्फाई हो रहा है। चलो देख लेते हैं। देखो P का वैल्यू मैं ट्रू लिया हूँ, उसके बाद क्या है एंड है, उसके बाद Q का वैल्यू मैंने F लिया, ओके। कभी भी इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आएगा इसका, देखो एंड में क्या होता है, एंड में क्या होना चाहिए, एक भी फॉल्स आ गया तो फॉल्स हो जाता है, एंड में एक भी फॉल्स आ गया तो फॉल्स, मतलब एंड में दोनों ट्रू रहेगा तभी ट्रू होता है, एक भी फॉल्स आ गया तो फॉल्स, यहाँ पे तो फॉल्स प्रेजेंट है तो ये ओवरऑल इसका वैल्यू क्या आएगा, फॉल्स। यानी कि ये जो हमारा स्टेटमेंट है, हमारा जो स्टेटमेंट है यहाँ पे P का जो वैल्यू है टू ट्रू एंड Q का वैल्यू F मैंने फॉल्स लिया है, ये राइट है, ओके। इन दोनों कंडीशन यहाँ पे P and Q ये जो स्टेटमेंट है और P implies Q दोनों में हमारा क्या हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है। सेटिस्फाई हो रहा है तो हम लोग बोल सकते हैं हमारा जो P का वैल्यू है ट्रू होगा, Q का वैल्यू क्या होगा, फॉल्स होगा, ठीक है। और यही हमसे पूछा है, ओके। तो आप नॉर्मली यहाँ पे बोल सकते हो लास्ट में ऐसा कि द वैल्यू ऑफ, ओके, यहाँ पे P is what, P is true, hence यहाँ पे लिख सकते हैं P is what true, okay, P is what true and okay यहाँ पे ट्रू, ओके एंड यहाँ पे एंड में लिख सकता हूँ Q is what, Q is what false, okay, Q is what false, ठीक है, यहाँ पे F लिख दिया, ठीक है। ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स को हम लोग सॉल्व करना चाहिए, टू मार्क के लिए आता है ऐसे प्रॉब्लम्स और आप इजीली कर सकते हो, ओके। अभी हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट सम देखते हैं, ओके। ये जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है, ओके, नेक्स्ट सम है जो सेम चैप्टर से है और ये मार्च 2015 में, ओके, सेम ईयर वो अक्टूबर में था, ये कितना है मार्च 2015 में टू मार्क के लिए पूछा आ चुका है वो ऑलरेडी, ओके। तो देखते हैं ऐसे प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना चाहिए, ये भी टू मार्क के लिए, ओके, देखते हैं कैसे करना चाहिए। Write the converse, okay, write the converse contrapositive of the following statement. क्या स्टेटमेंट क्या दिया हुआ है, if if two triangles are congruent, okay, two triangles are what congruent, then their areas are equal, their areas are equal. अगर दो triangles are congruent हैं, okay, congruent property आपको पता ही रहेगा, अगर हम लोग दो triangles को congruent प्रूफ कर देते हैं तो उनके areas automatically equal हो जाते हैं, okay, ये प्रॉपर्टी है। हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है, हमें ये बेसिकली यहाँ पे कंडीशनल स्टेटमेंट ऑलरेडी दिया हुआ है। हमें इस कंडीशनल स्टेटमेंट का, हमें इस कंडीशनल स्टेटमेंट का क्या लिखना है बच्चों, कन्वर्स लिखना है और कॉन्ट्रापॉजिटिव लेना है, लिखना है, ओके। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कन्वर्स और कॉन्ट्रापॉजिटिव होता क्या है, राइट। कन्वर्स एंड कॉन्ट्रापॉजिटिव क्या होता है, ठीक है।
ठीक है बच्चों, यहाँ पे दो मार्क के लिए क्या है, कन्वर्स एंड कॉन्ट्रा पॉजिटिव, यानी कि जो एक मार्क के लिए आप कन्वर्स रहेगा और एक मार्क के लिए कॉन्ट्रा पॉजिटिव। अगर कन्वर्स अगर अगर सही लिख दिया आपने तो उसके लिए एक मार्क मिलेगा, कॉन्ट्रा पॉजिटिव में लिख दिया सही तो उसके लिए एक मार्क, टोटल आपको दो मार्क मिल जाएंगे इस प्रॉब्लम के लिए। ओके, तो मैं क्या यहाँ पे लिखता हूँ बच्चों, सोल्यूशन लिखता हूँ। क्या लिखूंगा यहाँ पे, सोल्यूशन। ओके ठीक है, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बेसिक बताता हूँ। अगर हमारा P इंप्लाइज Q है, ओके, P इंप्लाइज Q, हमें ये कन्वर्स, इनवर्स और कॉन्ट्रा पॉजिटिव ऑलवेज याद रखो कंडीशनल स्टेटमेंट के लिए रहता है, यानी कि P इंप्लाइज Q जो स्टेटमेंट है ये सिर्फ उनके लिए ही रहता है। ओके, सिर्फ उनके लिए ही रहता है, ऐसा नहीं कि ये दूसरे कोई स्टेटमेंट है जैसे एंड हुआ और हुआ उनके लिए नहीं रहेगा। ओके ठीक है, चलिए भी अब ऐसा रहता है तो इसको हम लोग थ्री फॉर्मेट में यानी कि कन्वर्स, इनवर्स एंड कॉन्ट्रा पॉजिटिव इसका लिख सकते हैं। अभी ये क्या होता है, देखो कन्वर्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पे लिखता हूँ कन्वर्स। ओके, अगर मैं कन्वर्स लिख रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है, नॉर्मली आपको पता रहेगा अगर आपने बेसिक लेक्चर्स देखे रहेंगे चैनल पे। ओके, तो कन्वर्स का मतलब क्या होता है, हमारा हमारा Q, ओके यहाँ पे हो जाएगा Q implies what, P, Q implies P, उल्टा जैसे हमारा यहाँ पे P implies Q है, मतलब जो हमारा P स्टेटमेंट है वो इम्प्लाई किसको कर रहा है, यहाँ पे इम्प्लाइज टू व्हाट Q, तो यहाँ पे हो जाएगा Q implies P हो जाएगा। ओके ठीक है, अभी क्या होता है इनवर्स। ओके इनवर्स यहाँ पे लिखता हूँ। इनवर्स क्या होता है, इनवर्स क्या होता है, क्या करने का, ये जो गिवन है ना इसी में नेगेशन लगा दो, negation of P implies negation of Q, negation of Q. Okay, उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे, देखेंगे कॉन्ट्रा पॉजिटिव। ओके, क्या देखेंगे बच्चों, contra contra positive. Okay, contra positive, contra positive का मतलब क्या होता है, देखो हमसे क्या पूछा है, ये दोनों पूछा है, कन्वर्स एंड कॉन्ट्रा पॉजिटिव। यहाँ पे आपको एक ट्रिक बताऊंगा, याद रखो ये सी सी से स्टार्ट हो रहा है ना, सी सी से स्टार्ट हो रहा है कन्वर्स, ओके सी से स्टार्ट हो रहा है कॉन्ट्रा पॉजिटिव। तो देखो सी से जब सी सी रहेगा ना तो हमारा जो हमारा कैसा रहता है, हमारा क्यू इम्प्लाइज पी रहेगा। ओके, क्यू इम्प्लाइज तो पी तो रहेगा ही, यहाँ पे कॉन्ट्रा पॉजिटिव दिया है, पॉजिटिव का उल्टा क्या होता है नेगेटिव, तो यहाँ पे भी नेगेशन और यहाँ पे भी नेगेशन, समझ रहे हो। तो ऐसा आप थोड़ा ध्यान में रख सकते हो अगर आप एग्जाम में ऐसा करते हो। ओके, तो हमारा पी इंप्लाइज क्यू दिया रहेगा, हमें कन्वर्स लिखना है तो क्यू इंप्लाइज पी हो जाएगा, और कॉन्ट्रा पॉजिटिव लिखना है तो negation of Q okay implies negation of P, ऐसा हो जाएगा। हमें ये दोनों करना है। ओके, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो गिवन स्टेटमेंट है ना उसको पी और क्यू हमें लेट करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद हम लोग ऐसे फॉर्मेट में लिख सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लेट लिया, हमारा जो P है, P है, P क्या बता रहा है, देखो P मैं जूम कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या बता रहा है, two triangles are congruent. Okay, two triangles are congruent हमारा क्या बता रहा है, P इंडिकेट कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं, ठीक है बच्चों, यहाँ पे क्या लिख दे रहा हूँ, two two triangles, okay, two triangles, okay, triangles are what, are congruent. Okay, are congruent.
Okay, two triangles are congruent. Okay, उसके बाद हमारा जो क्यू है, क्यू क्या इंडिकेट करेगा, जो सेकेंड पार्ट रहेगा। ओके, इसमें क्या दिया हुआ है, then their areas are equal, then their areas are equal, किसका किसका एरिया, वो दो ट्रायंगल्स का। ओके, दो ट्रायंगल का। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, two areas of triangles are equal, मतलब areas of the triangle are equal. Okay, areas of, यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग क्या सेकंड स्टेटमेंट में, areas of, areas of what, two triangles. Okay, areas of what, two triangles, areas of two triangles are what equal, are what equal. यहाँ पे हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, ये हमारा सेकेंड स्टेटमेंट हो जाएगा। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, two triangles are congruent. Okay, congruent. Second is what, areas. यहाँ पे क्या हो जाएगा, areas of two triangles are equal. Okay, ये हमारा क्या हो जाएगा सेकेंड। ओके, यहाँ पे दियर लिखा है ना, तो दियर की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, वो जो ट्रायंगल्स का जो एरिया है वो लिख सकते हैं, there areas of two triangles are equal. Okay, ये पी एंड क्यू हो गया। अभी हमें क्या लिखना है इसका, इसका हमें बेसिकली uh, <coughs> पहले हम लोग कन्वर्स लिखते हैं। इसका कन्वर्स कैसा हो जाएगा, converse will be nothing but, जैसे कि अभी आपको बताया मेरा क्या हो जाएगा, क्यू इंप्लाइज पी। ओके, क्या है, क्यू इंप्लाइज पी, यानी कि मैं क्या लिखूंगा पहले क्यू, क्यू क्या है मेरा, areas of two triangles are equal. तो यहाँ पे इफ, क्योंकि ये कंडीशन है तो ऑलवेज कैसे स्टार्ट होगा, इफ से। तो यहाँ पे लिखेंगे इफ, इफ, इफ लिखने के बाद हमारा क्यू लिखने का, क्यू क्या है हमारा ऐसा एरियाज। ओके, मैं क्या लिखूंगा, areas of two triangle. Okay, areas of two triangles, okay, triangles, triangles are, areas of two triangles are equal, are equal, हाँ यहाँ पे हम लोग लिखेंगे आर इक्वल। ओके, then, then लिखने के बाद, देन यहाँ पे लिखा, देन लिखने के बाद उसके बाद क्या लिखेंगे, two triangles are congruent. Okay, okay, two triangles are, two triangles, okay, यहाँ पे two triangles are okay congruent, क्या हो जाएगा हमारा कॉन्ग्रुएंट। ओके, ठीक है, समझा आपको, ये कन्वर्स के लिए होगा। ऐसे हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कॉन्ट्रा पॉजिटिव के लिए। कॉन्ट्रा पॉजिटिव सबसे सिंपल है, क्या करने का, सिर्फ नॉट लगाना रहता है उसमें। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रा, कॉन्ट्रा पॉजिटिव, कॉन्ट्रा पॉजिटिव, ठीक है। कॉन्ट्रा पॉजिटिव में क्या हो जाएगा हमारा, negation of Q implies what, negation of P. Okay, negation of Q implies negation of P, यानी कि अगेन ये कंडीशनल है तो क्या होगा मेरा, इफ से स्टार्ट होगा तो इफ हो जाएगा। और ये जो दिया हुआ है ना यहाँ पे, इसमें सिर्फ नॉट लगा दो, ओके, आर नॉट, ओके, ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो पहले लिखूंगा areas, if areas of, areas of what, two triangles, okay, two triangles, two triangles are, उसके बाद देखो यहाँ पे नेगेशन दिया, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा, नॉट आ जाएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, नॉट, नॉट इक्वल, क्या हो जाएगा, नॉट इक्वल, नॉट इक्वल, फिर कॉमा लगाया, उसके बाद देन क्या हो जाएगा, देन लिखने का यहाँ पे देन, ओके, देन लिखने के बाद टू ट्रायंगल्स, यहाँ पे देखो two triangles are not congruent, क्या हो जाएगा, टू, यहाँ पे टू ट्रायंगल्स, यहाँ पे two triangles are not, यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट। क्या हो जाएगा बच्चों, कॉन्ग्रुएंट यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, समझा आपको ऐसे स्टेटमेंट को हम लोगों को कैसे लिखना रहता है। ठीक है, इसमें हमें क्या पूछा था, हमें क्या पूछा था, हमें यहाँ पे basically converse and contrapositive find करना था of the given statement, conditional statement. हमने पहले समझा कि एग्जैक्टली ये होता क्या है। इसमें कन्वर्स और कॉन्ट्रापॉजिटिव पूछा है तो वो हमने क्या किया, पहले तो हमें लेट करना पड़ेगा पी क्या है और क्यू क्या है। ओके, उसके बाद यहाँ पे कन्वर्स का हमने क्या लिखा, क्यू इम्प्लाइज पी है, और कॉन्ट्रापॉजिटिव का negation of Q implies negation of P. उसके अकॉर्डिंग हमने क्या लिखा, स्टेटमेंट लिख दिया और हमारा फाइनल आंसर यहाँ पे आ गया। ओके, चलो अभी नेक्स्ट हम देख, देखते हैं। नेक्स्ट हम जो है वो भी पिछला जो तुम्हें मैंने बताया वो इसके जैसा ही, ये भी हमारा क्या है, converse inverse and contrapositive. पिछले में क्या था, कन्वर्स एंड कॉन्ट्रापॉजिटिव था, इसमें क्या है, converse inverse and contrapositive तीनों लिखना है। ओके, और इसमें मेन थिंग क्या है कि ये जो हमारा जो सम है, ओके, ये जो हमारा सम है वो थ्री मार्क के लिए पूछा चुका है। पिछला था टू मार्क के लिए था, ये कैसा है, थ्री मार्क के लिए। क्यों है थ्री मार्क के लिए? बिकॉज इसमें कन्वर्स वन मार्क के लिए रहेगा, इनवर्स वन मार्क के लिए, कॉन्ट्रापॉजिटिव वन मार्क के लिए। तीनों अगर आपने लिखा है तो आपको थ्री मार्क मिल जाएंगे। बहुत सिंपल होता है। ओके, ऐसे प्रॉब्लम्स बहुत सिंपल होते हैं, अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है, बेसिक फॉर्मूला पता है तो आप इजीली कर सकते हो। ओके, ठीक है, अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे गिवन जो है ना बेसिक तो आपको मैंने बता ही दिया अभी पिछले जो सम था, यहाँ पे मैं डायरेक्टली यहाँ पे सॉल्व करता हूँ। ओके, इसको ठीक है बच्चों, यहाँ पे हमारा कैसा हो जाएगा, मैं क्या लिख रहा हूँ, सोल्यूशन। ठीक है, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सोल्यूशन। सोल्यूशन में क्या हो जाएगा, सबसे पहले ये क्या है, एक हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट दिया हुआ है। कंडीशनल स्टेटमेंट में मैं पी और क्यू का वैल्यू लिखता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे मैं लेट लिया, उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा, पी। पी क्या इंडिकेट कर रहा है, a sequence is bounded. Okay, a sequence is what, bounded. यहाँ पे लिखेंगे अ सीक्वेंस, ओके, यहाँ पे क्या हो जाएगा, अ सीक्वेंस इज बाउंडेड। यहाँ पे क्या हो जाएगा, sequence is, sequence is bounded. Okay okay, उसके बाद Q क्या हो जाएगा हमारा, Q हो जाएगा इट इज कन्वर्जेंट. ओके, क्या हो जाएगा, इट इज कन्वर्जेंट. यहाँ पे देन के बाद जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट। इसके बाद जो रहता है यहाँ तक वो क्या रहता है, P। उसके बाद देन के बाद जो रहता है वो Q। तो देन के बाद क्या है, it is what, it is con convergent. Okay, convergent यहाँ पे हमें दिया हुआ है, it is what, convergent. Okay, तो ये हमें दिया हुआ है, हमें क्या करना है, इसका converse inverse and contrapositive लिखना है। चलो लिख लेते हैं फटाफट, कन्वर्स इनवर्स कॉन्ट्रापॉजिटिव। ओके, मैंने आपको बताया कि हमारा जो कन्वर्स होता है यहाँ पे कन्वर्स, ओके, सबसे पहले मैं क्या लिखता हूँ, कन्वर्स लिखता हूँ बच्चों। कन्वर्स क्या होता है हमारा, Q implies P होता है, Q implies P होता है। तो कैसा हो जाएगा, Q implies P। Q क्या है, इट इज कन्वर्जेंट, बट ये कंडीशनल है तो इफ से स्टार्ट होगा। If if it is, if it is what, convergent. Okay, convergent, It if it is convergent then क्या हो जाएगा, then then a sequence is bounded, then a sequence क्या हो जाएगा, then a sequence sequence is bounded. Okay, क्या हो जाएगा, then a sequence is bounded. ठीक है, ये हमारा डी है। ओके, तो ऐसा हो गया। अभी हम लोग क्या करते हैं, कॉन्ट्रा पॉजिटिव लिख देता हूँ। ओके, कॉन्ट्रा पॉजिटिव में सिंपल आपको नॉट लगाना रहेगा, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा contrapositive. Contrapositive nothing but क्या हो जाएगा यहाँ पे, negation of Q implies negation of P. Okay, negation of P. Okay, अब इसका स्टेटमेंट लिख देते हैं वर्बल फॉर्म में, तो कैसा हो जाएगा यहाँ पे अगेन कंडीशनल है तो इफ से स्टार्ट होगा, इफ उसके बाद एक क्यू है तो यानी कि यही जो हमारा कन्वर्स है वही लिखने का, इसमें नॉट लगाने का। तो यहाँ पे कैसा हो जाएगा, इट इज नॉट, यहाँ पे क्या हो जाएगा, it is not convergent, okay, it is not convergent, okay, it is not convergent. उसके बाद देन लगाएं, देन लगाने के बाद a sequence, okay, a sequence, okay, a sequence is, इस लगाने के बाद नॉट लगाने का, बिकॉज यहाँ पे क्या दिया हुआ है, नेगेशन दिया, not is not what bounded. Okay, यहाँ पे क्या है, बाउंडेड है, तो मैंने यहाँ पे बाउंडेड लिख दिया, समझे। ये तो कॉन्ट्रा पॉजिटिव हो गया। अभी हम लोग क्या करते हैं बच्चों, ऐसे ही हम लोग इनवर्स का भी लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं, इनवर्स का भी हम लोग ऐसे ही लिख देते हैं। इनवर्स क्या होता है, इनवर्स होता है negation of P implies negation of Q. Okay, negation of P implies negation of Q. देखो यहाँ पे मैंने बताया ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे negation of P implies negation of Q is what, the inverse. Okay, तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे इनवर्स का भी लिख लेते हैं। इनवर्स कैसे हो जाएगा, इनवर्स के लिए ध्यान में रखो कि हमें पहले क्या लिखना पड़ेगा, पी वाला स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा बच्चों, पी वाला। तो पी वाला क्या होगा, पहले तो ये कंडीशनल है तो अगेन मेरा क्या होगा, इफ होगा, इफ इफ लिखूंगा। उसके बाद पी क्या दिया हुआ है, देखो पी दिया दिया हुआ है, a sequence is a sequence is bounded. Okay, a sequence sequence is bounded. तो यहाँ पे नेगेशन है तो यहाँ पे लिखेंगे a sequence, okay, a sequence is not bounded. क्या हो जाएगा, is not bounded, is not bounded, comma लगा के मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे, देन, देन क्या लिखेंगे, देन के बाद अगेन नेगेशन है बट किसका है, क्यू का है। क्यू क्या है हमारा, कन्वर्जेंट है, राइट, कन्वर्जेंट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, it is not convergent. Okay, यहाँ पे क्या हो जाएगा, देन के बाद it is it is not convergent. क्या हो जाएगा बच्चों, convergent. Okay, it is not convergent. Okay, ठीक है, समझा आपको कैसे ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाता है। हमसे क्या पूछा था क्वेश्चन में, हमसे पूछा जाता है हमें क्या करना है, कन्वर्स, इनवर्स और कॉन्ट्रा पॉजिटिव फाइंड करना है of this given conditional statement. What we did, हमने क्या किया, हमने पहले पी एज्यूम किया और क्यू एज्यूम किया। ओके, पी हमने लेट किया, क्यू लेट किया। उसके बाद नॉर्मल जो फॉर्मूला होता है कन्वर्स, इनवर्स, कॉन्ट्रा पॉजिटिव का, वो हमने लिखा। उसके अकॉर्डिंग हमने क्या किया, जो स्टेटमेंट था उसको वर्बल फॉर्म में लिख दिया। ओके, और हमारा जो फाइनल आंसर ये है। ओके, ये अगर आप अच्छी तरह से लिखते हो आपको इस पे 3 मार्क का सम है तो 3 मार्क पूरा मिल जाएगा। ओके, और ऐसे सम आते हैं, ऐसे सम पूछे जाते हैं। ओके, तो आपको प्रैक्टिस कर लेना है, ऐसे सम्स को एक दो जो रहेंगे वो प्रैक्टिस कर लो एग्जाम से पहले, ठीक है, और इसमें आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ओके, आशा करता हूँ आपको ये समझा रहेगा इसमें मैंने क्या बताया है। ओके, कोई तो हमें कमेंट सेक्शन से बताओ, we are here to help you. Okay, और इसका जो पीडीएफ नोट्स है वो आपको dinesh sir ऐप पे आईएमपी फोल्डर करके एक फोल्डर है, ओके, उसमें आप आ, सारे जो वीडियोस हैं, मैंने जो पिछले वीडियोस के जो भी पीडीएफ नोट्स है वहाँ पे अपलोड कर दिए, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। ओके, ठीक है, चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep learning, keep practicing, bye, all the best.